Hello and welcome to the studio traders. Bajaj Auto को आज हमने शॉर्टलिस्ट कर रखा था ट्रेड करने के लिए। अपने पब्लिक टेलीग्राम ग्रुप में आज हमने मॉर्निंग में एक पोल दिया था, लेवल्स ड्रॉ करके बजाज ऑटो के शेयर किए थे एंड आप सभी लोगों से हमने ये पूछा था कि आपके अकॉर्डिंग आज प्राइस का ट्रेंड क्या रहने वाला है बजाज ऑटो के अंदर। चार हमने ऑप्शंस दिए थे उसके अंदर, बाइंग, सेलिंग, साइडवे, या फिर आप नहीं जान रहे हो किस तरह से आपको ट्रेंड आइडेंटिफाई करना है तो वो भी एक ऑप्शन था। काफ़ी लोगों ने उसे पार्टिसिपेट किया। आप लोग भी वो टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो। दो रीज़न है। पहला तो हम मॉर्निंग में कई बार वहाँ पर स्टॉक्स, उसके ऊपर हमारी क्या एनालिसिस है, मेरा पॉइंट ऑफ व्यू क्या आपको बाइंग करना, सेलिंग करना, तो ये सारी चीज़ें वहाँ पर एक शॉर्टलिस्ट करके एक स्टॉक हम वहाँ पर आपको दे देते हैं, आपको एक लेवल निकाल करके दे देते हैं, उसके ऊपर किस तरह के एनालिसिस रहनी चाहिए, आज ग्रीन कैंडल बनेगी, रेड कैंडल बनेगी, बाइंग करनी, सेलिंग की, सारी चीज़ें वहाँ पर हम शेयर कर देते हैं। सो आप वो ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो। दूसरा जो रीज़न है, कई बार ऐसा होता है कि यूट्यूब पर हम इतना एक्टिव नहीं रह पाते हैं कि हम रोज़ वीडियो बनाएं, रोज़ अपलोड करें, तो हमने कब कौन सा ट्रेड एग्जीक्यूट किया ये वहाँ पर आपको मिल जाएगा। अगर हम कोई भी ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं और नहीं भी करते हैं तो उस ग्रुप में हम इन्फॉर्म कर देते हैं। सो आप वो ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो। अब आगे बढ़ते हैं। एक जो सबसे बड़ा सवाल होता है जो आज की वीडियो में हम क्लियर करने की कोशिश करेंगे, आज अगर हम रीडिंग कर रहे हैं तो क्या हम ये प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि कल किस कलर की कैंडल फॉर्म होगी, कौन से कलर की कैंडल कल मार्केट में फॉर्म हो सकती है, ये चीज़ क्या हम पता लगा सकते हैं। इसके कई सारी टेक्निक्स होती हैं जो कि टेक्निकली हम लोग वॉल्यूम्स के थ्रू और प्राइस को मिला करके यूज़ करते हैं। बहुत सारी चीज़ें इससे आसान हो जाती हैं। एक तो पहला तो आपका ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन क्लियर हो जाएगा कि आपको बाइंग ही करनी है या फिर सेलिंग ही करनी है। कई बार ऐसा होता है, मान लीजिए बजाज ऑटो है, अब एक टेक्निक है डिक्रीजिंग रोज। डिक्रीजिंग रोज में क्या होता है कि दो वॉल्यूम सेम कलर की डिक्रीजिंग वे में बनती हैं तो नेक्स्ट जो थर्ड वॉल्यूम बनती है वो अपोजिट कलर होता है। जैसे कि देखिए इसमें देखिए एक और तो दो ग्रीन कलर की कैंडल फॉर्म हुई है डिक्रीजिंग वे में, आपको थर्ड कैंडल रेड दिखाई पड़ेगी। इसके बाद में देखें जैसे यहाँ पर भी रेड कैंडल बनी, यहाँ पर देखिए दो रेड कैंडल हैं तो आपको थर्ड कैंडल ग्रीन दिखाई पड़ेगी, यहाँ पर देखिए दो रेड कैंडल है तो थर्ड आपको ग्रीन दिखाई पड़ेगी। बट यहाँ पर क्या है कि दो रेड कैंडल है बट यहाँ पर थर्ड कैंडल हमारी रेड ही बन रही है, यहाँ पर ग्रीन नहीं बन रही है। क्या चीज़ हम इसे क्लियर करना चाहते हैं कि एक प्रेडिक्शन होता है कि मार्केट में हमें करना क्या है। अगर हम ये बोल रहे हैं कि दो ग्रीन कैंडल बन रही हैं उसके बाद में आपको रेड कैंडल दिखेगी, तो ये हमारा प्रेडिक्शन है। नेक्स्ट डे हमें शॉर्ट सेलिंग ही करनी है, हम लोग बाइंग नहीं करेंगे। जब यहाँ पर हमने ये बात बोली कि दो सेम कलर की कैंडल आपको डिक्रीजिंग पे भी मिल रही हैं और थर्ड कैंडल आपको ग्रीन दिखाई पड़ेगी, तो इसका ये हरगिज़ मतलब नहीं है कि वहाँ पे फिर रेड कैंडल फॉर्म नहीं हो सकती। हाँ फॉर्म होगी, बट नेक्स्ट डे के लिए हमारा मूव बिल्कुल clear cut one directional move होता है कि या तो हम बाइंग करेंगे या फिर सेलिंग करेंगे। अगर हमें डिक्रीजिंग वे में दो वॉल्यूम्स दिख रही हैं तो फिर हम नेक्स्ट डे बाइंग ही करेंगे, हम सेलिंग करेंगे नहीं। हाँ अगर हम करेंगे नहीं तो इसका ये मतलब नहीं कि वो स्टॉक नीचे गिर नहीं सकता, गिरे तो गिर जाए, वो गिर सकता है। लेकिन बहुत बार ऐसा होगा, ये जो सिस्टम छोटी छोटी टेक्निक्स हम बताते हैं ना, actually these are not small techniques, बहुत ज़्यादा ही आपकी हेल्प कर देंगे। बहुत सारी रीडिंग्स में आपका जो टाइम वेस्ट होता है, पता नहीं रहता है कि कल क्या करें, कैसे करें, किस जगह से करें, ये सारी चीज़ें आपकी क्लियर हो जाएंगी आज के वीडियो से। देखिए कुल मिलाकर के हम तीन टेक्निक्स आप लोगों को देंगे जो कि ऑलरेडी हम बता चुके हैं, और आज की वीडियो में उन तीनों टेक्निक्स को एक साथ हम कवर करने की कोशिश करेंगे।
बजाज ऑटो को लेकर के आज की हमारी रीडिंग्स क्या थी इसको देखेंगे। तो ये चार पॉइंट है जो कि वन बाय वन हम आज के वीडियो में क्लियर करेंगे। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, चैनल पर अगर आप पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अब देखिए सबसे पहली चीज़ तो आज अगर हमने बजाज ऑटो दिया था ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए तो इसमें इसके अंदर हमने किसी तरह का कोई एग्जीक्यूशन नहीं किया, क्योंकि हमें मालूम था कि हमें करना है इसके अंदर बाइंग, बट इसने बाइंग का तो कोई हमें मौका दिया ही नहीं, क्योंकि 915 का ही ये लेवल हमने निकाल करके रखा था अपने पास। हमें इसके ऊपर अपनी एंट्रीज के कंफर्मेशंस लेनी था और ट्रेड एग्जीक्यूट करना था, बट प्राइस ने इसके ऊपर कोई हमें कंफर्मेशन दिया ही नहीं। इवन प्राइस ने एग्जैक्ट उसी जगह पर अपना हाई लगाया और हाई लगा करके सीधे नीचे, ऐसा भी नहीं कि गिर गया है, साइड भी हो गया, कोई बहुत बड़ा मूव नहीं है, ये 0.6% ही पूरे दिन चला है। तो देखिए यहाँ पर जैसे हम अपना अकाउंट ओपन कर लेते हैं, espresso and position book. Position book में देखिए पूरी पोजीशन बुक हमारी खाली है और एक सिंगल ऑर्डर हमारा इसके अंदर नहीं लगा है। देखिए पूरा ऑर्डर बुक भी खाली है, तो कोई एग्जीक्यूशन नहीं हुआ, सेटअप नहीं बना, हम ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करेंगे। ज़बरदस्ती नहीं कि पर्टिकुलर बजाज ऑटो के अंदर हमें ऐसा लग रहा था कि ग्रीन कैंडल बनेगी और अब स्टॉक अगर नीचे की तरफ गिरा तो हम शॉर्ट कर देंगे। अरे अगर उसको नीचे गिरना तो फिर वो गिर जाए, फिर ये मेरे किसी काम का नहीं है, गिर सकता है, बट हम इसके अंदर तभी एक्शन लेंगे जब मेरे पॉइंट ऑफ एक्शन पर इसके अंदर बाइंग के कंफर्मेशंस होंगे, हम ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे और अपना एक छोटा सा स्टॉप लॉस लगा करके ट्रेड एग्जीक्यूट कर देंगे। बट हम किसी के अंदर, किसी भी स्टॉक के अंदर हम शॉर्ट सेलिंग का अपना व्यू बना करके रखे हुए हैं और वो स्टॉक आपका बाई हो रहा है तो फिर हम बाई नहीं करेंगे, करेंगे ही नहीं, बस उस स्टॉक को जहाँ जाना है चला जाए। सो आज के सेशन में किसी भी तरह का प्रॉफिट नहीं, कोई भी ट्रेड एग्जीक्यूशन नहीं। स्टार्ट करते हैं सबसे पहली टेक्निक से। फर्स्ट सिस्टम है अपना decreasing lows. Decreasing lows in the sense कि यहाँ पर दो वॉल्यूम्स फॉर्म होती हैं डिक्रीजिंग लोज सिस्टम के, सेम कलर की दोनों वॉल्यूम्स होती हैं, या तो ये ग्रीन होती हैं, ये नेगेटिव वॉल्यूम्स होती हैं, चाहे तो ब्लैक या फिर रेड, जो भी आप यूज़ करते हो। ये दो वॉल्यूम्स होंगी। अगर डिक्रीजिंग वे में सेम कलर की वॉल्यूम्स फॉल हो रही हैं तो जो थर्ड वॉल्यूम बनती है वो आपकी अपोजिट कलर की वॉल्यूम फॉर्म होती है। और सेम चीज़ इसके अपोजिट, अगर ब्लैक कलर में आपको डिक्रीजिंग लोज दिख रहे हैं, डिक्रीजिंग वे की वॉल्यूम्स दिख रही हैं, तो थर्ड जो वॉल्यूम बनती है वो आपकी अपोजिट डायरेक्शन। इस तरह से क्या होता है कि प्रीवियस टू डेज की मूवमेंट्स को देखते हुए हम थर्ड डे ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए अपना डायरेक्शन पूरा क्लियर कर इसके कुछ रूल्स लिख देते हैं जिससे कि आपको याद करने में आसानी रहे। अब फर्स्ट कैंडल जो बनेगी वो मैटर नहीं करती, वो आपकी ग्रीन भी हो सकती है, रेड भी हो सकती है, चाहे जैसी भी हो। जो गेम स्टार्ट होता है वो सेकंड कैंडल से स्टार्ट होता है। Second candle should be less than starting candle, यानी कि जो स्टार्टिंग की हमारी कैंडल फॉर्म हो रही है उससे कम होनी चाहिए। एंड थर्ड पॉइंट है second candle volume should be same as first candle. जो आपकी फर्स्ट कैंडल बनेगी सेम कलर की आपकी सेकंड कैंडल होनी चाहिए और फर्स्ट वाली कैंडल से वॉल्यूम हमारी कम होगी सेकंड। थर्ड कैंडल की वॉल्यूम बनेगी वो होगा हमारा opposite colour. Opposite colour like ये जो फर्स्ट और सेकंड कलर की कैंडल हमारी फॉर्म हुई इसका जस्ट अपोजिट, यानी कि ये जो फर्स्ट और सेकंड कैंडल हमारी फॉर्म हुई है इसका जस्ट अपोजिट कलर की कैंडल हमारी बनेगी। इस तरह से हमें अगले दिन बाइंग करनी है या सेलिंग करनी है ये हम एक दिन पहले ही पता लगा सकते हैं और नेक्स्ट डे के लिए जो हमारा ट्रेंड है वो पूरी तरह से क्लियर हो जाएगा। इसमें कई सारी चीज़ें और इंक्लूड होती हैं, लाइक पॉइंट ऑफ एक्शन हम लोग कैसे निकालेंगे, पॉइंट ऑफ एक्शन के बाद हम लोग प्राइस की रीडिंग कैसे करेंगे, उसके ऊपर एक ओवर, एक ओवरऑल एनालिसिस, एक ओवरव्यू हमें कैसे निकालना होता है, एंट्रीज की कौन-कौन सी टेक्निक्स हैं, हायर टाइम फ्रेम से फिर लोअर टाइम फ्रेम पर आने के बाद हम किस तरह से अपनी एंट्रीज को आइडेंटिफाई करते हैं, स्टॉप लॉस, टारगेट पॉइंट्स किस तरह से होंगे। तो अभी हम जो एक्सरसाइज आपको देंगे आज करने के लिए, ये एक्सरसाइज करिए, इसके ऊपर प्रैक्टिस करिए, इससे ज़रूर आपके ट्रेडिंग में बहुत ज़्यादा हम श्योर हैं कि आपको बहुत हेल्प इससे मिलेगी। जो डेट, अ, टाइम फ्रेम रहेगा, डे टाइम फ्रेम रहेगा, स्टॉक्स के ऊपर आप इसका यूज़ करो, डेरिवेटिव्स में भी आप इसका यूज़ कर सकते हो, निफ्टी में, बैंक निफ्टी में, बट उसके रूल्स थोड़े से चेंज हो जाते हैं, थोड़े से डिफरेंट रूल्स होते हैं स्टॉक्स और डेरिवेटिव्स। सेकंड Falling Rose का सेटअप देखिए, इसमें सारी चीज़ें सेम रहती हैं, बस यहाँ पर क्या है, दो CANDLES थी, इस जगह पर दो CANDLES थी, अब यहाँ पर तीन CANDLES बन जाती। रूल्स आर सेम, स्टार्टिंग की कैंडल कोई मैटर नहीं करता किस कलर की बनी, क्या साइज़ है, but second candle should be less than first candle, third candle should be, should be less than second candle. और इसके बाद में जो वॉल्यूम्स हैं, जितनी भी वॉल्यूम्स बन रही हैं, all volumes bar colour should be same. जितनी भी वॉल्यूम्स हमारी बनेगी वो सारी की सारी सेम कलर की होनी चाहिए। अब इसके बाद में क्वेश्चन आता है जो हमारी फिफ्थ वॉल्यूम है, फिफ्थ जो वॉल्यूम, फोर्थ जो वॉल्यूम बनेगी, एक दो तीन तो ये बन गई, अब ये है हमारी फोर्थ वॉल्यूम। फोर्थ वॉल्यूम का कलर क्या होना चाहिए, तो ये just opposite colour market form करती है, चाहे ये पॉजिटिव वे में लीजिए चाहे ये नेगेटिव वे में लीजिए। अगर गिरते हुए क्रम में आपको तीन वॉल्यूम्स दिख रहे हैं नेगेटिव कलर की, तो जो फोर्थ वॉल्यूम बनेगी अक्सर आप देखोगे कि यहाँ पर पॉजिटिव वॉल्यूम ही फॉर्म करेगी। थर्ड टेक्निक हमारी फर्स्ट और सेकंड से कैसे लें, क्योंकि हम लोग फर्स्ट और सेकंड टेक्निक का यूज़ कर रहे हैं डेली टाइम फ्रेम पर, और जो थर्ड टेक्निक है इसका यूज़ हो रहा है फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर, इसको याद रखिएगा। देखिए होता क्या है कि मार्केट स्टार्ट होने के बाद में कहीं पर एक अपना लो लगाती है और कहीं पर अपना एक हाई लगाएगी। कोई भी स्टॉक आप उठा लीजिए, उसका एक लो होता है और एक हाई होता है। कुछ चार्ट्स ऐसे होंगे जिसमें फिर आपको 915 की ही कैंडल का हाई और लो दिख जाएगा, फिर हम उसको मार्क नहीं करते क्योंकि वो मार्क करने लायक नहीं होता है, उसको छोड़ देते। टेक्निकली बहुत बहुत ज़्यादा वो कॉम्प्लिकेट होता है, बट ऐसा बहुत रेयर होता है। कोई भी आप स्टॉक उठा लो तो एक आपको उसका लो पॉइंट दिखेगा और एक आपको उसका हाई दिखेगा। इस टेक्निक में करना क्या होता है कि जो भी आपका लो है और जो एक हाई पॉइंट है हम उसको मार्क कर लें। मार्किंग करने के बाद जिस कैंडल ने लो लगाया है उस कैंडल को उसे रीड नहीं करेंगे, और जिस कैंडल ने हाई लगाया है उसे भी हम रीड नहीं करेंगे, क्योंकि ये दोनों CANDLES ऐसी होती है जिसमें कि वॉल्यूम्स अक्सर ज़्यादा ही होता है, तो इस वजह से इन CANDLES को हम लोग नहीं लेते हैं। हम कौन सी कैंडल लेंगे जो इन दोनों CANDLES के बीच में होंगी, तो यानी कि हमारे पास इतनी CANDLES आ गई। अब इसमें से जितनी भी कैंडल हमारे पास है हमें ये देखना होगा कि कौन सी ऐसी कैंडल है जिसकी वॉल्यूम सबसे ज़्यादा है। सबसे ज़्यादा कौन सी कैंडल, मतलब फर्स्ट वाली कैंडल को हमने छोड़ दिया, सेकंड कैंडल को हमने छोड़ दिया। अब इन CANDLES, अब एक दो तीन चार पाँच, पाँच CANDLES हैं। अब इन पाँच में से कौन सी ऐसी कैंडल जिसकी वॉल्यूम सबसे ज़्यादा है, सर्च करना बहुत आसान होता है। इसमें हमें क्या देखना है ना कि ये वाली जो अपनी कैंडल है इसकी वॉल्यूम सबसे ज़्यादा है। जगह कम थी इस वजह से यहाँ पर वॉल्यूम का आप शेप दूसरा देख रहे हो, इस जगह पर वॉल्यूम का शेप दूसरा। सो यहाँ पर सबसे ज़्यादा वॉल्यूम इस वाली कैंडल में है। हम क्या कर लेते हैं ना, इस वाली कैंडल को मार्क कर, मार्क करने के बाद में ऐसा नहीं कि अगले दिन हम इस कैंडल को बहुत वो करेंगे यहीं से हमारी एंट्री एग्जिट्स होगा, नहीं। हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है, वॉल्यूम।
ये वाली वॉल्यूम। तो एक तो ये होगा कि प्राइस कहीं पर अपने लो लगाएगी, कहीं हाई लगाएगी, और दोनों के बीच में जिस भी कैंडल की वॉल्यूम सबसे ज़्यादा हम उसको मार्क। अब यहाँ पर एक price action आपको देखना होगा, एक जो हर स्टॉक करता है हाई और लो लगा देने के बाद में वो बंद नहीं होती, वो चलेगी, मार्केट इस तरह से आपकी रनिंग होगी, बट अपने हाई और लो के अंदर ही ये रहेगी, ना तो ये लो ब्रेक कर पाएगी और ना ही ये हाई ब्रेक कर पाएगी। बट प्राइस ने कहीं अपना एक हाई और एक लो लगा दिया है और हमने यहाँ पर देख लिया कि अपनी एक इंपॉर्टेंट कैंडल निकाली जिस कैंडल के अंदर वॉल्यूम सबसे ज़्यादा है। अब हमें क्या करना होगा, सेकेंड पार्ट में जो मार्केट चली है इसमें कोई क्या एक ऐसी वॉल्यूम है जिसने कि हमारी इस वाली वॉल्यूम का ब्रेकआउट किया, कौन सी, जिसको कि अभी हमने इंपॉर्टेंट वॉल्यूम्स मार्क की हैं। अगर सेकेंड पार्ट में ऐसी कोई वॉल्यूम बन रही है जो कि हमारी इस वाली वॉल्यूम से ब्रेकआउट कर रही है और प्राइस का जो डायरेक्शन है वो डाउन से अप साइड की तरफ है, तो नेक्स्ट डे आप बाइंग देखोगे, सिर्फ और सिर्फ बाइंग होगी, इसके अलावा हम लोग और कुछ नहीं करेंगे। अगर मार्केट हमारी नीचे गिरेगी तो गिर जाए, अगर हम स्पेशली इस टेक्निक का यूज़ कर रहे हैं तो। आई होप कि ये कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हुआ है। अभी एक लास्ट वीडियो हमने अपलोड किया है जिसमें हमने ये बताया था आपको कि जब हम लोग लॉस करते हैं तो लॉस कैसे इंक्रीज़ होता रहता है और जब हम प्रॉफिट में आते हैं तो थोड़ा सा ही प्रॉफिट होता है बुक कर। वो वाला जब आप वीडियो देखोगे तो उसमें लोअर टाइम फ्रेम वॉल्यूम इस कॉन्सेप्ट को बहुत अच्छी तरह से समझाया, वो वीडियो भी आप देख लोगे तो ये कॉन्सेप्ट भी आपका क्लियर हो जाएगा। और इन तीनों कॉन्सेप्ट्स को बहुत आराम से समझेंगे, चार्ट्स के ऊपर एक एक करके इनके एग्जाम्पल लेंगे। और जो थर्ड कॉन्सेप्ट है हमने बोल तो दिया है आपको कि क्लियर हो गया होगा शायद, बट हमें ऐसा लग रहा है कि वो क्लियर नहीं हुआ है, तो अभी चार्ट के ऊपर इसको और क्लियर करने की कोशिश करेंगे। ये ब्रिटानिया है, ब्रिटानिया कोई भी आप कोई भी चार्ट ले लीजिए, चंबल फर्टिलाइज़र है, चंबल ले लीजिए। अब यहाँ से इसकी प्रैक्टिस करिए, देखिए एक दो तीन बाई, एक दो बाई, ये देखिए सात दस और ग्यारह। कल बाई का सेटअप आप रखोगे, बाई का ही अपना व्यू रखोगे चंबल फर्टिलाइज़र के अंदर, और क्या इसके अंदर होता है ये हमको देख करके आप बताइएगा। कल हम इस स्टॉक को वॉच करेंगे और जो भी होगा। अच्छा एक चीज़ हमें और पहले चलिए क्लियर कर लेते हैं यहाँ पर। और देखिए जैसे कि चौदह और पंद्रह जून को देखिए डिक्रीजिंग फॉर्म हुए हैं, और यहाँ पर देखिए बाई, ये देखिए ये तो हम लोग शायद देख चुके हैं ना, बाईस और तेईस यहाँ पर बाई, फिर यहाँ पर क्या हुआ है डिक्रीजिंग वॉल्यूम्स फाइंड आउट होंगे, एक और दो, एक जून और दो जून डिक्रीज हो रही हैं, पाँच को देखिए सीधे बाई। फिर से आप देखिए एटीन्थ मई, नाइनटीन्थ मई, ट्वेंटी टू को बाई, यहाँ क्या है इलेवेंथ मई और ट्वेल्थ मई अगले दिन बाई। यहाँ पर क्या हो रहा है एक और दो, नाइन्थ एंड टेंथ मई को क्या है डिक्रीजिंग फॉर्म हो रही है, बट ग्यारह को बाई होना चाहिए, बट यहाँ शॉर्ट हो गया। अब शॉर्ट में क्या है ना कि हम शॉर्ट करेंगे नहीं, भले ही वो गिर जाए, बट हमें शॉर्ट नहीं करना। हम यहाँ पर जो बैठे हुए हैं सिर्फ और सिर्फ बाई करने के लिए। अगर हमें बाइंग के कन्फर्मेशन मिलेगा तो हम ट्रेड करेंगे, अदरवाइज हम ट्रेड करेंगे ही नहीं।
ये सीधा सा कॉन्सेप्ट होता है, सीधा सा रूल होता है। आप जितने भी चाहो उतने स्टॉक्स के अंदर इसकी प्रैक्टिस कर लो, आपको रिजल्ट्स बहुत अच्छे मिलेंगे। ट्रेडिंग स्किल्स जो है ना आपकी इंप्रूव हो जाएंगे, इससे बहुत ज़्यादा आपको इसके अंदर से हेल्प मिलेगी। अभी थोड़ी देर पहले हमने जो आपको बताया कि first second volume same colour की डिक्रीजिंग वे में बन गए तो थर्ड कैंडल हमारी अपोजिट होनी चाहिए। बट अगर तीसरे दिन भी आपकी सेम कलर की कैंडल बनी, जैसा कि देखिए यहाँ पर हुआ एक दो तीन, तो फोर्थ डे हम लोग अब अपोजिट कलर लेकर के चलते हैं। तो दोनों कॉन्सेप्ट लगभग लगभग आपके सेम है, बट डिक्रीजिंग रोज में दो, Falling Rose में तीन कैंडल हम लोग लेकर के चलते हैं। एक चीज़ जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है वो है कि प्राइस की रीडिंग्स। ये जो टेक्निक्स हैं एक लेवल पर आ जाने के बाद में जो भी ट्रेडर हैं, जो भी ट्रेडर हैं ट्रेड्स कर रहे हैं शुरुआती लेवल के जितने भी हैं ना, एक ये होता है कि टेक्निक्स को वो सुप्रीम बना देते हैं कि टे-, टेक्निक्स अगर उन्हें मिल गए तो ऐसा लगता है कि अब सब कुछ हमको मिल गया, जबकि ये नहीं मालूम है उन्हें या ये नहीं सोच पा रहे हैं कि जब हम प्राइस को रीड कर रहे हैं तो प्राइस को रीड करने में ये टेक्निक हमारी हेल्प करते हैं, ना कि ट्रेड एग्जीक्यूट करने में। अब अभी जैसा हमने बताया कि नेक्स्ट डे के लिए मूव्स हमें नहीं समझ में आता है कि हम क्या करें, बाइंग करें, सेलिंग करें, ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन कैसे करें। तो ये जो हमने टेक्निक बताई इसे क्लियर कि अब आपकी ये कम से कम प्रॉब्लम इस टेक्निक से जो थोड़ी बहुत है ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी कि आपको बाइंग करनी है, सेलिंग करनी, ये अब इसके ऊपर बहुत ज़्यादा दिमाग में दर्द नहीं होगा। बट इसका ये मतलब नहीं कि अब आप प्राइस की रीडिंग ही छोड़ दोगे, प्राइस रीडिंग बंद। यहाँ पर एक दो तीन दिन मार्केट नीचे गिरी, सीधे आप तीन जुलाई को जैसे मार्केट खुलेगी आप सीधे बाई कर लोगे, ऐसा तो करना नहीं है। अब आपका जो काम शुरू होता है वो प्राइस को रीड करने का स्टार्ट होगा, हमें रीडिंग कैसे करनी। तो एक चीज़ जो हम क्लियर करने की कोशिश कर रहे हैं कि ये जो टेक्निक्स है ना, इन टेक्निक्स का एडिशनली यूज़ करो आप, इन टेक्निक्स को ही सब कुछ ना मान बैठो। प्राइस की रीडिंग ही लास्ट में आपको करनी पड़ेगी, आप चाहे जितनी भी टेक्निक्स लगा लो, आप आर एस आई का यूज़ करो, आप बोलिंजर बैंड का यूज़ करो, आप मूविंग एवरेज का यूज़ करो, आप फिबोनाची का यूज़ करो, कुछ भी यूज़ कर लो, लेकिन वो कोई भी टूल जब आप यूज़ कर रहे हो तो उसका ये मतलब नहीं कि अब आपकी रीडिंग्स का मामला ख़त्म हो गया, अब आपका रीडिंग करने की प्रॉब्लम सॉल्व हो गई, ये सॉल्व नहीं हुई। हाँ, रीड करने में ये सारी चीज़ें एडिशनल वे में आपको बहुत हेल्प कर देंगे, ये चीज़ समझनी होगी, अदरवाइज़ क्या है ना, आप लॉस करोगे, नुकसान करोगे। हम चाहे जितनी अच्छी अच्छी चीज़ें आपको बता दें, आप लॉस ही करोगे। अब सिप्ला ले लीजिए, देखिए सिप्ला है, सिप्ला में सारी मार्किंग्स हम रिमूव कर दे रहे हैं। यहाँ पर देखिए सिर्फ वॉल्यूम्स को पढ़िए, एक और दो है ना, छब्बीस को बाई, इसके बाद में एक दो तीन, यहाँ पर क्या है, Falling Rose पैटर्न्स फॉर्म हुए हैं, ट्वेंटी जून को सीधे शॉर्ट। फिर से देखिए क्या एक दो डिक्रीजिंग फॉर्म हो रहे हैं, बारह को सीधे शॉर्ट। यहाँ पर क्या है, एक और दो, छः और सात को प्राइस नीचे की तरफ गिर रहा है, आठ जून को सीधे बाई। यहाँ पर देखिए क्या है, ये चीज़ें फेल हुई हैं, तो क्या होगा, या तो हमारा स्टॉप लॉस जाएगा और दूसरी चीज़ या तो हमें एंट्री नहीं मिलेगी। तो जब भी स्टॉप लॉस जाए वो आपके ये सारी चीज़ें फिर मनी मैनेजमेंट और रिस्क मैनेजमेंट में आ जाती हैं। जब हम उसको एक्सप्लेन करने जाएंगे तो वीडियो बहुत ही बड़ा हो जाएगा, तो हम उसको हाथ नहीं लगाएंगे फिलहाल। सिंपल सी क्या चीज़ है आपको जो समझनी चाहिए कि या तो फिर अगर हम स्टॉप लॉस लगा रहे हो और मार्केट हमारे अपोजिट डायरेक्शन में गए तो स्टॉप लॉस चला जाएगा, ये मान करके हम लोग चलेंगे। इस तरह से कोई भी कॉन्सेप्ट आप उठाओ और उसके ऊपर बस प्रैक्टिस स्टार्ट कर दो, आपको किसी की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
एफर्ट लगाना पड़ेगा और एक ही सिस्टम के ऊपर लगातार एक ही दिशा में काम करना पड़ेगा। आज यहाँ, कल वहाँ, आज ऑप्शन तो कल फ्यूचर, तो फिर हम परसों स्टॉक पर चले गए। किसी ने कहा कि स्टॉक से ही ये सब कुछ होना है या हमारा ही ले लो, तो हम स्टॉक पर आ गए, दो दिन स्टॉक पर काम किए, अब हम चले गए फॉरेक्स में, फॉरेक्स में काम किए, अब हम चले गए एम सिक्स में। कहीं एक चीज़ पर शिफ्ट होना ही पड़ेगा। और हमारा सिंपल सा ऐसा कहना है कि जो भी सेगमेंट आपको यू चूज़ करना है प्रैक्टिस के लिए वो चूज़ करो। बस कुछ डिमांड्स हैं जो कि फुलफिल होनी चाहिए शुरुआत में आपकी। अब एक बात आप बताइए, आप मार्केट से पैसा लेने आए हो कि मार्केट को पैसा देने आए हो? क्योंकि बहुत से लोग जो जिनके साथ हमारा डिस्कशन चलता है, किसी के अकाउंट में एक लाख है, किसी के अकाउंट में दो लाख है, किसी के अकाउंट में पचास हज़ार ही है, किसी के अकाउंट में दस लाख है। अगर आप कैपेबल नहीं हो तो वो दस लाख रुपए अकाउंट में रख करके क्या फ़ायदा, जबकि आपको मालूम है कि आपको ट्रेड करना नहीं आ रहा और अगर आप ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे तो वो दस लाख भी दस रुपये ही बचेगा आखिरी में। तो इतने बड़े अमाउंट के साथ में ट्रेड एग्जीक्यूट करने की क्या ज़रूरत है? अकाउंट में चाहे पचास हज़ार हो चाहे एक लाख हो, हमें अपनी कैपेबिलिटी चेक करनी है और कैपेबिलिटी चेक करने के लिए बड़ा अमाउंट नहीं चाहिए, छोटे अमाउंट में बहुत कुछ हो जाएगा। और जब हम बात कर रहे हैं छोटे अमाउंट की, तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो आती है कि आपको वही सेगमेंट चूज़ करना चाहिए जहाँ पर आप कम पैसे में ज़्यादा सीख सको। ना ही हम ये बोलते हैं कि ऑप्शन करना बहुत बेकार है, ना ही हम ये बोलते हैं कि फ्यूचर करना बहुत बेकार है, सारी चीज़ें सही हैं, लेकिन आप कब किस समय पर कर रहे हो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर शुरुआती फेज़ में ही आप उस सेगमेंट में चले गए जहाँ पर एक ट्रेड आपका पंद्रह सौ और दो हज़ार रुपये का बन रहा है ना, इसका मतलब समझ रहे हैं कि अगर ऑप्शंस के अंदर आपका एक स्टॉप लॉस भी गया तो कम से कम पंद्रह सौ का लॉस होगा। जितना हमने अभी तक देखा है हज़ार पंद्रह सौ रुपये का लॉस तो हो ही जाना है अगर वो अपोजिट डायरेक्शन में गया। हाँ, अगर आपके डायरेक्शन में गया तो प्रॉफिट हो जाएगा। अगर मार्केट हमारे अपोजिट डायरेक्शन में गई तो बड़ा लॉस होगा। क्या फ़ायदा उस बड़े लॉस का? हम मानते हैं कि चलिए ठीक है, आप दो हज़ार रुपये का लॉस लेने के लिए अपने आप को बहुत सक्षम मानते हो, आपको दो हज़ार रुपये का अगर लॉस हो गया ना तो ठीक है, आपको फ़र्क नहीं पड़ेगा। जबकि हमको मालूम है एक मिडिल क्लास फैमिली के लड़के को जब दो हज़ार का लॉस होता है ना तो पूरा दिन ख़राब हो जाता है, बर्बाद हो जाता है। जहाँ से भी उसने जो भी कुछ सीखा ना, सबके ऊपर क्वेश्चन मार्क दिखाई पड़ते हैं। क्या हमने सही सीखा, क्या हमने प्रैक्टिस गलत की, क्या हमें किसी ने गलत बताया? वो ये नहीं देखेगा कि उसने अपनी कैपेबिलिटी से ज़्यादा का ट्रेड एग्जीक्यूट किया। और जब इस तरह की हरकत हम लोग करते हैं तो मेंटली हम लोग बहुत सारा एक एक डिसबैलेंस अपने अंदर पैदा करते हैं। वो जो डिसबैलेंस हमारे अंदर बनता है ना, फिर सही डिसीजन हम लोग नहीं ले पाते, फिर उल्टे सीधे डिसीजन लेंगे, हम लोग रिवेंज ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे। ये साइकोलॉजिकल पॉइंट्स हैं जो कि ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले आपको क्लियर होने ही चाहिए, अदरवाइज ब्लो कर दोगे अपना अकाउंट, आप पूरा गायब हो जाएगा। पचास हज़ार हो, एक लाख हो, दो लाख, चाहे जितना है वो सारा का सारा चला जाएगा। और जो दूसरा पॉइंट है, भले ही वो दो लाख दो हज़ार रुपये का जो आप लॉस करने के लिए ख़ुद को मानते हो कि ठीक है अगर हो जाएगा तो कोई दिक्कत नहीं, हमें परवाह नहीं है, या हमारे ऊपर फ़र्क नहीं पड़ेगा, हम हमारे पास बहुत पैसा है, I am millionaire, तो दो हज़ार रुपये का लॉस मेरे लिए कोई बड़ी बात नहीं है। तो यहाँ पर एक चीज़ ये भी तो देखनी पड़ेगी कि जानबूझ करके हम क्यों लॉस करने जा रहे हैं अपना। जो price action आपको अदर सेगमेंट सिखाएंगे वही price action आपको इक्विटी भी सिखाएगा।
तो पहले जो आपकी कैपेबिलिटी है, पहले जो आपके प्राइस एक्शंस की स्किल है उसको मजबूत करो, वहाँ पर प्राइस एक्शंस की प्रैक्टिस करो जहाँ पर कम पैसे में आप ज़्यादा सीख रहे हो। हमें नहीं लगता है कि इक्विटी को छोड़ करके कोई भी अदर ऐसा सेगमेंट है जो कि इतने कम पैसे में आपको इतना अच्छा सिखा सकता है, क्योंकि हर जगह हर जगह आपको लॉट्स लेने पड़ेंगे, हर जगह आपको लॉट्स लेने पड़ेंगे और जहाँ पर भी आप लॉट के अंदर गए ना, आपको वो हुआ, फिर उसके अंदर बड़ा लॉस है, बड़ा प्रॉफिट आ जाता है। तो पहले सीखो, सीखने की कोशिश करो। अगर आपको कोई भी सेगमेंट है जो कि ट्रेडिंग सिखा सकता है तो इक्विटी है। इक्विटी के अलावा आप किसी भी सेगमेंट में जाओगे ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए लॉस ही करोगे। नाइन्टी, नाइन्टी परसेंट भी हम कम ही बोल रहे हैं, नाइन्टी फाइव परसेंट लोग लॉस करोगे और वो पाँच जो होंगे ना जो प्रॉफिट करेंगे वो लक है, लक है उनके पीछे जो वो प्रॉफिट कर रहे हैं। कब तक प्रॉफिट करेंगे पता नहीं। तो लक पर हम लोगों को नहीं चलना है, लॉजिकली सोचिए, लॉजिकली चलिए। अभी हमने जो टेक्निक्स बताई इनका यूज़ करो, आप देखो कि रीडिंग में किस तरह से आपकी इंप्रूवमेंट्स आती हैं, लेकिन उस दिशा में आप सोचो भी तो कि किस दिशा में आपको जाना है। अभी आप ये वीडियो देखो, कल मॉर्निंग में जैसे ही मार्केट स्टार्ट होगी nine fifty, nine thirty, nine twenty, nine forty five जैसे ही होगा ना वैसे आप दो तीन चार पाँच लॉट मार दोगे। उसके बाद में पूरा दिन आपका चला जाएगा रिवेंज ट्रेड करने में कि जो लॉस किया है उसको हम रिकवर करें, बहुत सारा लॉस रिकवरी भी हो जाएगा। बट लास्ट ट्रेड आपका ऐसा पड़ेगा जिसमें जितना भी आपने लॉस किया होगा, जो भी प्रॉफिट किया होगा, सब गया, सब गया, अब आप माइनस में आ गए। और ये स्टोरी हर किसी के साथ होती है। अब आते हैं हम लोग अपनी थर्ड टेक्निक पे। एक दिन पहले हमें ये चीज़ें एनालाइज करके अपने पास रख लेनी है। एक हम लो लेंगे और एक हाई, और ये करना कब है, फाइव मिनट के टाइम फ्रेम्स पर करेंगे एक दिन पहले। फर्स्ट वाली कैंडल जिसने लो लगाया है, हम इस कैंडल को मार्क नहीं करेंगे और जो कैंडल हमारी हाई लगाएगी उस कैंडल को हम लोग मार्क नहीं करेंगे। हमें ये देखना है कि इन दोनों CANDLES के बीच में ऐसी कौन सी कैंडल है जिसकी वॉल्यूम सबसे ज़्यादा है इस रेंज में, यानी कि नौ तीस से लेकर के आपकी दस बजकर पचपन मिनट के बीच में जितनी भी CANDLES बनी इसमें सबसे ज़्यादा वॉल्यूम कौन सी है। तो हमें दिख रहा है कि दस बजकर पचास मिनट की वो कैंडल इसके अंदर सबसे ज़्यादा वॉल्यूम है। अब हमें क्या, अभी जो हमने आपको बताया था ड्राइंग्स के अंदर कि जो लो है और जो हाई है इसके अंदर में ये वॉल्यूम मिल गई। अब हाई के बाद में भी मार्केट तो चल ही रही है ना, कॉन्टीन्यूसली चल रही है। अब ये जो मार्केट आगे चली है इसके अंदर हमें कोई एक ऐसी वॉल्यूम फाइंड करनी है जो कि हमारी प्रीवियस ये वाली जो वॉल्यूम है इसका ब्रेकआउट करे। समझ रहे हैं ना? इसको दो पार्ट में डिवाइड करिए और अच्छी तरह से समझिए। कुछ अगर कंफ्यूजन इसको लेकर के होता है ना तो कमेंट बॉक्स में मैं कमेंट कर दीजिएगा, तो उसका रिप्लाई हम कर देंगे आपको कि यहाँ पर फर्स्ट वाली जो कैंडल है हमने इसको मार्क नहीं किया, ठीक है, और ये वाली कैंडल हमने इसको भी मार्क नहीं किया, छोड़ दिया। अब ये जो दोनों ब्लैक वाली लाइन है इसके बीच में सबसे हाई वॉल्यूम देखिए कौन सी है, ये वाली दिख रही है। अब हमें इस हाई वॉल्यूम का ब्रेकआउट चाहिए, हाई लगने के बाद में जो भी CANDLES बनी है, सिंपल। तो यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है ना कि वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट आपको दिख जाएंगे।
इस वाली वॉल्यूम का ब्रेकआउट हो गया। कहाँ? इस जगह पर हो गया। ठीक है, अब हम लोग क्या देख रहे हैं कि वॉल्यूम्स के भी ब्रेकआउट हो गए हैं, प्राइस में अप ट्रेंड है। इसका क्या मतलब होगा, हम लोग नेक्स्ट डे बाइंग करेंगे। समझ गए ना? फिर से देखिए, प्राइस ने अप ट्रेंड लगाया, क्लियर ना? ये प्राइस ने अप ट्रेंड लगा दिया मतलब कि हम नेक्स्ट डे बाई करेंगे। लेकिन एक चीज़ और देख लेंगे कि यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट वॉल्यूम इस अप ट्रेंड के दौरान आई है, इस वॉल्यूम का क्या ब्रेकआउट हुआ है? अगर हाँ ब्रेकआउट हो गया है तो फिर आप नेक्स्ट डे बाइंग कर लो, और जो भी आपके पॉइंट ऑफ एक्शंस निकल के आएंगे, जहाँ से भी आपको ट्रेड एग्जीक्यूट करना है, वो आप खुद से निकालोगे और कैसे उसके ऊपर एंट्री लेनी, क्या करना है, ये चीज़ें आप देखोगे। लेकिन इतनी चीज़ क्लियर है कि आपको करना बाई है। एक और एग्जांपल देखिए, अब नेक्स्ट एग्जांपल देखिए, ये क्या है, H D F C, H D F C है, एच डी एफ सी को देखिए। यहाँ पर सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, जितनी मार्किंग वो डिलीट कर दें। फर्स्ट जो भी हमारा हाई है और जो भी लो है, इसको हमने मार्क कर लिया। हाई लो के पास जो इंपॉर्टेंट कैंडल है, यहाँ पर इस कैंडल को हम मार्क नहीं करेंगे। अब यहाँ पर सबसे बड़ी कैंडल हमारी कौन सी है, वो ये वाली है, यानी कि इस पूरी रेंज में हमें ये वाली कैंडल दिख रही है। देखिए बारह तीस को जो कैंडल बनी है इसकी वॉल्यूम है हमारी वन सिक्स टू और इसकी है वन सिक्स वन, ठीक है, तो ये वाली वॉल्यूम हमारी ज़्यादा है। अब क्या इस वॉल्यूम का ब्रेकआउट मार्केट ने सेम डे किया है? हाँ कर दिया है। ये देखिए, सबसे पहला जो आप देख रहे हो कि ब्रेकआउट होगा वो हम इस वाली कैंडल से ले सकते हैं। सबसे पहली चीज़ जो हमने बताई कि प्राइस आपका नीचे की दिशा में अगर गिर रहा है और गिरते गिरते अगर हमें मार्किंग करनी है तो इंपॉर्टेंट कैंडल अगर हमें निकालनी तो ये वाली निकालेंगे, हम इसको मार्क नहीं करेंगे। लेकिन एक बार अगर ये मार्क कर लेंगे उसके बाद में ब्रेकआउट अगर हमारी लास्ट वाली कैंडल करती तो ये ब्रेकआउट ब्रेकआउट माना जाएगा। समझ गए ना? कुल मिलाकर के अभी जो चीज़ फोकस करिए, मतलब ध्यान देने की कोशिश करिए कि ब्रेकआउट हमें चाहिए अपनी इस वाली कैंडल का बारह तीस का, और ये जो ब्रेकआउट है ये लास्ट वाली कैंडल भी हमारी कर सकती है, हम इसको कंसीडर करते हुए चलेंगे। तो यहाँ पर देखिए ब्रेकआउट हुए हैं वॉल्यूम्स के। इसके अलावा आगे कई सारी वॉल्यूम्स आई हैं, जैसे कि इसका ब्रेकआउट हुआ है, ये वाली जो आपकी कैंडल फॉर्म हुई है ये वाली, इसने ब्रेकआउट किया, यहाँ पर भी ब्रेकआउट हुए हैं। और जो डायरेक्शन है प्राइस का वो डाउन है, प्राइस हमारा नीचे की तरफ गिर रहा है और वॉल्यूम्स के भी ब्रेकआउट हो गए। नेक्स्ट डे आप सिर्फ शॉर्ट सेलिंग करोगे, बाइंग करनी ही नहीं है। एक रेड कैंडल फॉर्म होनी चाहिए, इसके लिए आपको अपनी जगह तलाशनी पड़ेगी, इसके लिए आपको जो भी यूज़ करने वाले एलिमेंट्स हैं वो सारे आपको यूज़ करें और ट्रेड एग्जीक्यूट। क्लियर ना? सिंपल सी चीज़ है, इसको जितना अच्छे से हो सके, ज़्यादा से ज़्यादा हो सके प्रैक्टिस करो, जितना ज़्यादा हो सके उतनी प्रैक्टिस करो। अब हम लोग चलेंगे बजाज ऑटो पर। बजाज ऑटो को डिस्कस करना क्यों ज़रूरी है? क्योंकि अभी याद होगा हमने थोड़ी देर पहले आपको एक बात बताई थी कि जितनी भी हम टेक्निक्स दे रहे हैं इनका आप एडिशनली यूज़ करोगे।
है ना। मेन चीज़ जो है वो रीडिंग ही है। अब बजाज ऑटो में आप देखोगे जो हमें बाइंग करनी थी तो यहाँ पर वॉल्यूम का तो कुछ नहीं, लेकिन फिर भी हमें बाइंग करनी। यहाँ पर देखिए डिक्रीजिंग लोज बन रहे हैं, वॉल्यूम्स डिक्रीजिंग बन रही, वॉल्यूम देखिए यहाँ पर देखिए डिक्रीजिंग बन रही, वॉल्यूम देखिए, ये सारी चीज़ें तो है ही, लेकिन अब इसके साथ ही साथ हमें रीडिंग कैसे करनी है। रीडिंग के अकॉर्डिंग क्या है ना, बजाज ऑटो को देखिए आज हमने क्यों निकाला था कि हम इसके अंदर बाइंग करेंगे। ये बिल्कुल अपने लाइफ टाइम हाई पर ट्रेड कर रहा है। ये इसके स्विंग बने थे, प्राइस हमारा नीचे गिर गया। अगेन देखिए यहाँ पर स्विंग लो प्रोटेक्टेड, और प्राइस ने क्या किया, अपना ये वाला भी स्विंग तोड़ा, ये वाला भी स्विंग तोड़ दिया, वॉल्यूम के साथ ब्रेकआउट हुए थे, प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ गया, इसने एक रिट्रेसमेंट दिखाई और प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ चला गया। अब जो लेवल हम लोगों ने मार्क करके आपके साथ मॉर्निंग में शेयर किए थे ना, ये बन जाता है रेजिस्टेंस, और जो हमारा कल का हाई था ये एक बहुत इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस एरिया बन रहा है, क्योंकि प्राइस में इसी जगह से लास्ट सेलर एक्टिव हुए थे। अगर इन सेलर्स को मॉर्निंग में बीट कर दिया जाता ना अपसाइड की तरफ, तो मूवमेंट हमें बहुत अच्छे से देखने को मिल सकती है। ये चीज़ समझ में आ रही है कि प्राइस अपना लाइफ टाइम हाई ब्रेक करके अपसाइड की तरफ सर्वाइव कर रहा है। अब अगर इसको नीचे की तरफ गिरना है, हाई से नीचे की तरफ गिरना है, तो इसको अपना सपोर्ट ब्रेक करके नीचे की तरफ जाना होगा। हमने कहा था ना अपोजिट सोचिए, बाई करना है तो देखिए कि अगर मार्केट को गिरना होगा तो वो किस तरह का बिहेव करेगी। तो यहाँ से तो प्राइस को नीचे की तरफ जाना होगा। कल क्या हुआ था, प्राइस ने एक ग्रीन कैंडल बनाई थी, उसके पहले एक रेड कैंडल बनाई थी। तो अगर रेड कैंडल बनाई थी तो मार्केट हमारी नीचे की तरफ चली जाती। वो प्रीवियस स्विंग के पास में आकर के स्टक हो गई, रुक गई। इसको देखिए, रुकने के बाद में प्राइस ने जो सबसे अपना लाइफ टाइम हाई था, जो इस कैंडल के थ्रू लगा, उसको भी ब्रेक किया। हालांकि क्लोज नहीं किया बट ब्रेक किया। और आज का जो सेशन था, प्राइस ने गैप अप ओपनिंग दिखा दी। कल की जो क्लोजिंग थी उसके अप में जाकर के प्राइस हमारा ओपन हुआ। तो पूरी तरह से हमें इसके अंदर स्ट्रांगनेस दिख रही थी कि प्राइस ने अगर गलती से कहीं कल का हाई तोड़ दिया ना, तो एक अच्छा मूव हमें देखने को मिल जाएगा। इस वजह से ही हमने बजाज ऑटो के अंदर बाइंग आप लोगों को दी थी करने के लिए। तो कल की ये जो दो CANDLES आप देख रहे हो ना, जिस कैंडल को यहाँ पर देखिए मार्किंग भी वहीं पर आ रही है, ये जो दो CANDLES हैं, एक तरह से आप बोल सकते हो मार्केट अगर अप साइड की तरफ निकली तो ये दोनों CANDLES ने जितना बड़ा मूव दिखाया है, आप इसका हाफ कर लो, दो परसेंट है, एक परसेंट का मूव प्राइस अगर अप साइड की तरफ निकला तो आपको वन परसेंट का मूव बजाज ऑटो के अंदर देखने को मिल जाएगा कल के लिए ये। और अभी हमने जो स्टॉक इससे पहले बताया था जिसमें Falling Rose पैटर्न्स फॉर्म हुए हैं, वो ये दोनों स्टॉक आप निकाल के रख लो, कल देखो दोनों स्टॉक्स के अंदर होता क्या है। ठीक है, आई होप कि आज के लिए इतना काफ़ी है, समझ में आई होंगी चीज़ें, आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी इससे। अगर आपने वीडियो से कुछ भी सीखा हो तो आप लाइक कर सकते हो, कुछ अगर आपके कमेंट्स हैं, क्वेश्चंस हैं, या फिर अगर आपकी कुछ राय है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो, उसको हम पूरी तरह से पढ़ने की और रिप्लाई करने की कोशिश करेंगे। Thanks, good bye and we will meet again.